आप सभी को नमस्कार, मुझे उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज जो है वो क्लास नंबर 19 है, 19, 19। अभी आपका प्रॉफिट एंड लॉस यानी कि लाभ और हानि चल रहा है, इसकी मैं एक क्लास दे दिया था, बड़ी ज़बरदस्त क्लास दिया था, और आज इसकी दूसरी और आखिरी क्लास है, क्योंकि थोड़ा इसमें टाइप्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं तो इस एक क्लास में इसको कंप्लीट नहीं किया जा सकता है। बहुत सारे छात्र, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे जुड़ रहे हैं, तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार मैं जानकारी दे दूं कि ये जो मैं क्लासेस दे रहा हूं आपको, ये jharkhand SSC CGL का एकदम हिट किया हूं मैं, मैथ का मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रहा हूं, एकदम चैप्टर वाइज सॉल्व करवा रहा हूं सिस्टम से। इससे क्या होगा कि बहुत कम क्लासेज में मैं आपको लगभग लगभग पूरा मैथ कंप्लीट करके दे दूंगा। इससे पहले मैंने संख्या पद्धति और सरलीकरण के क्लासेस दिए थे, याद कीजिए 8 से 10 क्लासेस मैंने दिए थे, बड़ी धांसू क्लास दिया था मैंने, क्योंकि वो बहुत बड़ा पार्ट होता है, 4 4 5 5 6 6, किसी क्वेश्चन में तो 7 7 क्वेश्चन आ जाता है उसी सेट से। अब मैंने आपको चैप्टर की शुरुआत कर दी है, ये चौथा चैप्टर है, 3 चैप्टर में पढ़ा चुका हूं। पहला था अनुपात समानुपात, दूसरा था औसत, तीसरा था प्रतिशत यानी कि परसेंटेज, और चौथा चल रहा है प्रॉफिट एंड लॉस। जो स्टूडेंट्स नहीं देखे हैं, आप मेरे यूट्यूब चैनल Me Star के प्लेलिस्ट में चले जाइए, इसका एक फोल्डर बना होगा jharkhand SSC CGL का, सारा वीडियो सिस्टम से वहां पड़ा हुआ है, आप जाके देख लीजिए। क्योंकि मैथ को अगर कहीं कहीं से देखेंगे, ऊपर ऊपर से देखेंगे, मैथ कभी समझ में नहीं आएगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं मैथ को जीरो से खो दिए और उसको टॉप तक ले चलिए, समझ गए। मैं भले ही आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहा हूं, लेकिन मैं बेस थोड़ा धरा जरूर देता हूं आपको, इससे आपको फायदा होता होगा, ठीक है। तो आज की जो क्लास है बड़ी धांसू क्लास होने वाली है। अगर पिछली क्लास आप नहीं देखे होंगे, नहीं इसको बढ़िया से समझे होंगे, क्लासें नहीं देखे होंगे, तो आपको आज की क्लास में बिल्कुल दिक्कत होगी। मैं खुले शब्दों में बोल दे रहा हूं क्योंकि आज के क्वेश्चंस 80% क्वेश्चन टफ होंगे। टेंशन मत लीजिए, सॉल्यूशन दो दो चार चार सेकंड में निकलेगा, उसकी टेंशन नहीं लेना है। मैंने ये कह रहा हूं कि पिछला क्लास इसका देखना बहुत जरूरी था क्योंकि ये कनेक्टेड है, तो मैंने वो क्लास दे दिया था, नहीं देखें तो पहले वो जाके देखिए तब इसको देखिएगा, ठीक है, नहीं तो दिक्कत होगी। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला ही एकदम धांसू क्वेश्चन है, यहीं से मैं छोड़ के गया था, आपको याद होगा तो मैं बोला था अगली क्लास में डिस्कस करूंगा। पहले question is a very very important question, इतना बेहतरीन टिपिकल क्वेश्चन है, टिपिकल यानी कि ये देखने में आपको इजी लग रहा है लेकिन ये इजी नहीं है। हाँ, दिमाग लगा लिए तो ये 2 सेकंड में इसका धुआं उड़ा सकते हैं, गर्दा उड़ा सकते हैं, 2 सेकंड के भीतर कुछ फिर है नहीं। तो मैंने कुछ बताया था इसमें। पहले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन लिख लीजिए। यदि 36 वस्तुएं बेचने पर एक दुकानदार को 9 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है तो आपको लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है, ठीक है। पहला ऑप्शन है 31.66%, दूसरा ऑप्शन है 37.66%, तीसरा ऑप्शन है 33.33% और चौथा ऑप्शन है 30.33%। देखो क्वेश्चन कह रहा है कि 36 वस्तु बेचते हो तो एक दुकानदार को 9 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। याद करो इसका पिछला क्लास मैंने वही बोला था, लाभ किसके बराबर होता है? विक्रय मूल्य के बराबर। लाभ किस किस के बराबर हो सकता है? या तो प्रॉफिट और लॉस, क्या बताया था, सीपी के बराबर हो सकता है, लाभ या हानि या तो सीपी के बराबर हो सकता है, या प्रॉफिट और लॉस किसके बराबर हो सकता है, एसपी के बराबर, यानी कि विक्रय मूल्य के बराबर हो सकता है। यहां सवाल कर रहा है विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि कहने का मतलब है कि 36 वस्तुएं बेच रहे हो, उसमें से 9 का फायदा हो रहा है। किसमें से? 36 में से, क्योंकि क्लियर कर रहा है कि 36 वस्तुओं को बेचने, 9 वस्तुओं को बेचने पर वस्तुओं को अथी 36 वस्तुओं को बेचने पर 9 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। जो बेच रहे हैं उसमें 36 केले बेच रहे हैं, इसमें से 9 का फायदा हो रहा है। कितने का? 9 का। कितने पे? तो 36 में से 9 को घटाएंगे बबुआ, विक्रय मूल्य के बराबर फायदा हो रहा है। 36 केले बेचे हो, उसमें से 9 के आपके फायदा हो रहे हैं, 9 के फायदा हो रहे हैं, तो 36 में से 9 घटा दो, यहां कितना आएगा? 27 आएगा, इंटू 100। अगर यहां 36 रखोगे तो आंसर गलत आ जाएगा बाबू, ये विक्रय मूल्य के बराबर है, मैंने बता दिया था, इसलिए बोला पिछली क्लास देखना। 9 से 9 तिया सत्ताईस, सौ बट्टा तीन क्या हो जाएगा? 33 सही, मतलब तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट, ऑप्शन नंबर पहला। जबरदस्त क्वेश्चन है ये, मैंने बहुत अच्छे से बताया था, फिर भी मैं एक क्वेश्चन आपको यहाँ दे दिया हूँ, ये मैं छोड़ के गया था, बोला था लास्ट क्लास में आके मैं डिस्कस कर दूंगा, पहले आप ट्राई करना, बहुत टिपिकल क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखिए, यदि कुल वस्तुओं का 80% 20% के लाभ पर बेचा जाता है और शेष वस्तुओं को 30% की हानि पर बेचा जाता है, तो कुल कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि हुई? पहला ऑप्शन है 14%, दूसरा ऑप्शन है 15%, तीसरा ऑप्शन है 12% और लास्ट ऑप्शन है 10%। ठीक है, ये क्वेश्चन हार्ड नहीं है, समझ गए ना, ये सिर्फ मध्यम क्वेश्चन है। खाली आपको कह क्या रहा है वो देखो, कह रहा है कि कुल वस्तुएं हैं उसका 80% 20% के लाभ पर बेच दिया। तो हम मान लेते हैं, यहां देखिए हमने माना कि हमने 100 रुपये में दो किताबें खरीदी। कितनी किताबें खरीदी? दो किताब। 100 रुपया में दो किताब खरीदी, कुल वस्तुओं का 80%। एक किताब इसमें 80 रुपये वाली है और दूसरी किताब जो है वो 20 रुपये वाली है। सवाल ही कर रहा है कि कुल वस्तुओं का 80% 20% के लाभ पर और शेष वस्तु का 30% के हानि पर बेचा जाता है। तो दो किताबें हमने खरीदी 100 रुपये वाली, पहली किताब खरीदी हमने 80 रुपये में, दूसरी किताब हमने खरीदी 20 रुपये में। अब जो 80 रुपये वाली किताब थी उसको 20% के लाभ पर बेच दिया, तो 20% के लाभ पर 80 रुपये वाले को बेचेंगे तो मैं डायरेक्ट लिखूं, क्या बताया था, 20% का मतलब एक बट्टा पांच और प्रॉफिट है तो एक में जोड़ेंगे, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं छह बट्टा पांच। आप 20% लाभ को ऐसे भी लिख सकते हैं 120 बट्टा सौ, फिर काटेंगे तो वही आएगा। लेकिन मैंने बोला था कि थोड़ा कैलकुलेशन अच्छा रखो, टाइम बचेगा, सीधे छह बट्टा पांच, इसको काट देंगे सोलह, सोलह छह के छियानवे, यानी कि 80 रुपये वाली किताब जो थी वो छियानवे रुपया में आपने बेच दिया।
अब जो फिर देखिए यहाँ पे शेष वस्तु यानी कि जो दूसरी किताब थी बीस रुपए वाले, उसको आपने कितने में बेचा, तीस परसेंट के हानि पर बेचा। तो बीस का तीस परसेंट की हानि यानी कि सत्तर बट्टा सौ, ये सब लिखना मत, सब टाइम मत लगाना, चौदह रुपया, चौदह रुपया। तो दूसरी जो किताब थी आपके पास, दूसरी जो किताब थी आपके पास बीस रुपये वाली, उसको तीस परसेंट के हानि पर बेचा तो कितने में बेचा, चौदह रुपये में। अस्सी रुपये वाली किताब को कितने में बेचा, छियानवे रुपये में। तो टोटल कितने में बेच दिया आपने, जोड़ देंगे तो एक सौ दस, छियानवे और चौदह कितना होता है दस। दोनों किताब खरीदी कितने में थी आपने, सौ रुपया में। अब बेचा कितने में आपने, एक सौ दस रुपया में। तो कितना हुआ, प्रॉफिट हुआ कितने का, दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ। आई बात समझ में? It's a very very important question, ठीक है। हार्ड नहीं है ये, टिपिकल है, दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। कभी कभार अगर क्वेश्चन लेवल बढ़ाने की कोशिश किया तो तीन पार्ट में डिवाइड कर देगा। तो आप ऐसे ही मान लेना, देख लेना किस पे क्या रेट है, टोटल निकाल लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, एकदम टिपिकल जबरदस्त। देखो इस सब क्वेश्चन में ना थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है। अगर इसको बनाएंगे ना एक्स मान मान करके, अरे बाप रे बाप माथा खराब हो जाएगा, पढ़ नहीं पाओ। मतलब कर देखो मैथ आना अलग चीज है और नौकरी लेना अलग चीज है, दोनों अलग अलग होते हैं। अगर आप इसको नाइन्थ टेंथ ट्वेल्थ के मेथड से बनाएंगे तो दस मिनट लगेगा बनाने में, इतना हैवी क्वेश्चन है ये। यहाँ देखो दो सेकंड में इसको धज्जी उड़ा देंगे, कहते ना दो सेकंड में। खाली सुनना, समझने की कोशिश करना, हमेशा समझने की क्षमता बढ़ाओ, सुनने की कोशिश करो कि क्या सर कहते हैं उस हिसाब से, क्योंकि मैथ में सुनना ही है, सुनोगे तभी ना किसी बात को समझ पाओगे। क्वेश्चन क्या कर रहा है, राजा राम ने एक निश्चित मात्रा में एक गेहूं खरीदा, यदि वह एक चौथाई गेहूं बारह परसेंट के लाभ पर बेचा तो कुल पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे शेष गेहूं पर कितने परसेंट का लाभ लेना चाहिए, यह कह रहा है। पहला ऑप्शन है सोलह परसेंट, दूसरा ऑप्शन है अठारह परसेंट, तीसरा ऑप्शन है पंद्रह परसेंट और चौथा ऑप्शन है बीस परसेंट। इतना जबरदस्त धांसू क्वेश्चन है, कहते ना दो सेकंड के भीतर कहते ना इसकी धज्जी उड़ा देंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक निश्चित मात्रा में गेहूं खरीदा, पता नहीं कितना केजी खरीदा। जब किसी सवाल में जानते हैं कोई कभी कहते कि ये अज्ञात है, अननोन है, एक निश्चित मात्रा में खरीदा, आपको नहीं पता है, तो ये और अच्छी बात होती है, इसलिए क्यों अपने मन से आप कुछ भी मान सकते हैं। यहां दे देता कि तीन केजी गेहूं खरीदता है तो लफड़ा है, बच्चा इसको उल्टा सोचता है, बच्चा सोचता नहीं दिया तो क्या करें, नहीं दिया तो ये अच्छी बात है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपने मन से मान लो ना, दो केजी, चार केजी, आठ केजी, सौ केजी, दो सौ, जैसा क्वेश्चन उसके अकॉर्डिंग मानो। देखो मैं क्या कर रहा हूं, अब तो आजाद कर दिया आपको, दिया रहता कि राजा राम बारह केजी गेहूं या तेरह केजी गेहूं निश्चित खरीदता है, यदि वो उसका एक चौथा तब दिक्कत हो जाता है, क्योंकि डाटा हो सकता है कॉम्प्लिकेटेड भी करके दे देता हो। यहाँ तो अपने हिसाब से मानेंगे सुविधा के अनुसार से। गेहूं खरीदता है, वह एक चौथाई गेहूं बारह परसेंट के लाभ पर बेचता है। देखिए, और पूरा पे पंद्रह परसेंट का लाभ कमाना चाहता है, तो शेष गेहूं को कितने परसेंट के लाभ पर बेचना चाहिए। तो हमने माना कि पूरा गेहूं जो है वो चार केजी खरीदता है, हमने माना ही, यही बोला हूं, देखो माना, अपने मन से मान लिया चार, क्योंकि सर आपने एक के क्यों नहीं माना, आपने दो ये क्यों नहीं माना। देखो क्या कर रहा है, एक चौथाई, गेहूं 12% के लाभ पे बेचते हैं, ठीक है। तो एक चौथाई 4 केजी का एक चौथाई क्या आ जाएगा, फट से 1 केजी। 4 केजी का अगर आप एक चौथाई निकालोगे तो 1 केजी आएगा कि नहीं आएगा, और 1 केजी कितने पे बेचता है, 12% के प्रॉफिट पे, सवाल एक है, इसलिए हमने 4 माना। यहाँ पे 3 मान लेते तो 3/4 आ जाता, लेने देने पड़ जाते। डाटा होल नंबर में रखने की कोशिश करो यहाँ पे, ठीक है। तो 4 केजी में 1 केजी उसने 12% के लाभ पर बेचा, ठीक है। टोटल पर वो 15% का लाभ कमाना चाहता है। टोटल गेहूं कितना आपने माना है, 4 केजी, और टोटल पर वो 15% का लाभ कमाना चाहता है, तो इसका मतलब क्या, टोटल पर वो 60% का लाभ कमाना चाहता है। ध्यान से सुनते जाना, बन गया आंसर निकला हुआ है। टोटल पर उसने कितने परसेंट का लाभ कमाना चाहता है, 4 केजी आपने माना है ना, तो टोटल पर कितना परसेंट लाभ कमाना चाहता है, 60%। 1 केजी पर उसने कितना लाभ कमाया है, 12%। तो शेष केजी पर उसने जितना बाकी जो गेहूं है उस पर कितना वो लाभ लेगा, तो 60% में से 12% को घटा देते हैं, 60 में से 12 घटाएंगे तो 48% का उसको शेष गेहूं पर लाभ मिलेगा। शेष गेहूं बचा कितना, 4 केजी में 1 केजी बेच दिए, शेष गेहूं कितना बचा, 3 केजी। तो 3 पर इसको निकालो, 3 को भाग दे दो, 16%। देखो धड़ाक से आंसर निकला हुआ है, जैसे खीर में चाकू चलता है वैसे आंसर निकला हुआ है। कहीं दिक्कत, यही बोलता हूं, माथा लगाइए। जिस काम में मेंटल वर्क ज्यादा हुआ उस काम में फिजिकल वर्क कम लगेगा, और जिसमें माथा नहीं लगाओगे, खाली मेहनतें करना पड़ेगा, बैल बुद्धि भैंसा वाला दिमाग तोड़ना पड़ेगा। बात को समझिए। आज एक घर को मान लीजिए एक दीवार तोड़नी है, तो दीवार तोड़िए तो क्या माथा से तोड़ोगे या 10 आदमी ला के माथा मारने लगो? नहीं, उसके लिए जेसीबी बनाया हुआ है, लाओ 2 सेकंड में ढा के चला जाएगा, बड़ा बड़ा पुल ढा देता है। ये साइंटिफिक वर्ल्ड है। आपसे कोई भी कमीशन स्मार्ट माइंड की कल्पना करता है, सुस्त दिमाग, भैंसा वाला दिमाग, बैल बुद्धि दिमाग, भरगद्दा वाला दिमाग, ये सब दिमाग की जरूरत नहीं है। आप बात समझ रहे हैं, आप एक ऑफिसर बनेंगे झारखंड सरकार के अंदर, है ना, ऑफिसर बनेंगे आप, आपको ये बेसिक चीजें नहीं पता है। 18% बताओ 2 लाख करोड़ का कितना हुआ, नहीं पता, तो कैसे, इसलिए पूछ रहा है, आपका मेंटल एक्सरसाइज करवा रहा हो, माइंड को तेज रखने की कोशिश। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, दिक्कत हो दोबारा देख लेना, ऐसे मैंने बहुत अच्छे तरीके से बता दिया। अगला देखिए, अगला जो बाबू क्वेश्चन है ना, जबरदस्त क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन इतना हार्ड क्वेश्चन है, सीना फाड़ देगा आपका। और देखिए मैं इसका सीना फाड़ देता हूं, 5 सेकेंड नहीं लगेगा, आंसर निकाल दूंगा। देखिए, एक टेबल के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच का अंतर 224 रुपया है। यदि हानि प्रतिशत चालीस हानि प्रतिशत चालीस प्रतिशत है तो विक्रय मूल्य ज्ञात करना। It's a very very important question. पहला ऑप्शन है 406 रुपया, दूसरा ऑप्शन है तीन सौ बावन रुपया, तीसरा ऑप्शन है 306 रुपया और चौथा ऑप्शन है 336 रुपया। देखिए क्वेश्चन कर रहा है कि एक टेबल के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य सीपी और एसपी के बीच का अंतर कितना दिया है, 224 रुपया दिया, यानी कि सीपी और एसपी का अंतर कितना है 224। अब ध्यान से देखो, आपने एक वस्तु को 40% के हानि पर बेच दिया है। यदि एक वस्तु को 40% के हानि पर बेच दिए हैं तो 40% के हानि पर बेचने का मतलब क्या? 40% हानि का मतलब क्या? आपको बताया था 40% का, पहले 40% निकालो। 40% का मतलब क्या हो गया? दो बट्टा तीन। चालीस परसेंट का मतलब क्या हुआ? दो बट्टा पांच, सॉरी दो बट्टा पांच। आठ, चालीस परसेंट का मतलब हानि, तो एक में घटा दोगे, आपको याद होगा मैं बताया था परसेंटेज में, तभी बोला मेरा मैथ कनेक्टेड है, मैं आपको कहीं कहीं से नहीं करवा रहा हूं, मैं करो ना, आप विश्वास कीजिए, एक बार मेरा पूरा मैथ सिस्टम से देखिए, अगर दिल ना खुश कर दिया तो कहना आप, मेरा मैथ बेजोड़ है जो मैं आपको पढ़ाया हूं। चालीस परसेंट का मतलब क्या हुआ? दो बट्टा पांच, इसको हानि है तो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा? तीन बट्टा पांच। आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, चालीस परसेंट का हानि, इसका मतलब क्या, कितना मिला? साठ परसेंट। साठ परसेंट को तोड़ते तो तीन बट्टा पांच आएगा। लेकिन आप याद करो मैंने क्या बोला था कि चालीस परसेंट के हानि पर बेचा तो क्रय मूल्य निकालना है। क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य में क्या करते हैं? डाटा पलट देते हैं बाबू। डाटा यहां क्या कर देते हैं? पलट देते हैं। ध्यान से सुनिए, पलट देते हैं। तो यहां पर सीपी अपॉन एसपी क्या हो जाएगा? पांच बट्टा तीन हो जाएगा यहां पे, क्योंकि हानि होती है। ऐसे भी दिमाग लगा लेना बबुआ, हानि हो रही है ना। तीन बट्टा पांच परसेंट का, चालीस परसेंट का लॉस का मतलब क्या? चालीस परसेंट के लॉस का मतलब क्या हुआ? तीन बट्टा पांच। हाँ, लॉस मतलब घाटा, यानी कि घाटा ना, तो आपने पांच रुपये में कोई सामान खरीदा था तो तीन रुपये में आपने बेचा, तो घाटा हुआ कि नहीं हुआ? घाटा देखना है। अगर इसको तीन ऊपर रखोगे पांच नीचे रखोगे तो गलत आ जाएगा आंसर। सवाल पर लॉजिक लगाओ, ठीक है। सीपी कितना है यहाँ पे? पांच, और एसपी कितना है यहाँ पे? तीन, क्योंकि आपको कह रहा हानि हुआ है तो सीपी क्या होगा? बड़ा होगा, क्रय मूल्य बड़ा होगा, विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कर रहा है? सीपी और एसपी का आंसर निकला हुआ देखो 224 है, तो सीपी और एसपी पांच और तीन का गैप कितना हो गया? दो, तो दो बराबर कितना हो गया? 224, तो एक बराबर कितना होगा? काट देते हैं 112, तो एक बराबर 112, एसपी कितना है? तीन, क्या निकालना आपको? विक्रय मूल्य, तो एक बराबर 112, तो तीन बराबर कितना हो जाएगा? 112 को तीन से गुना कर देंगे, 336 आंसर है इसका। जबरदस्त क्वेश्चन है और जबरदस्त सॉल्यूशन दिया हूं, एक सेकंड में यही बना सकते हो। 40% का मतलब क्या हो गया? साठ बट्टा सौ, चालीस परसेंट लॉस का मतलब हुआ दो, साठ बट्टा सौ यानी कि तीन बट्टा पांच। फट से ऐसे कर लेते तीन बट्टा पांच, दोनों का गैप निकालते दो हो जाता, दो बराबर एक सौ, दो सौ चौबीस, एक बराबर क्या हो गया एक सौ बारह, तीन से इसको गुना कर देते तीन सौ छत्तीस आता। मैंने ये समझा दिया आपको, रटना नहीं पड़े। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस पर मैं एक क्वेश्चन छोड़ के जाता हूँ, बना के जाना। भैया अभी क्लास बाकी है, रुक जाइए, मैं ये नहीं कर रहा हूँ अभी क्लास, अभी तो क्वेश्चन है, आप ये बना लेना, मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ। देखिए, एक क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच का अंतर 204 रुपया है। यदि हानि प्रतिशत 24% है तो विक्रय मूल्य कितना होगा? It's a very very important question. आप इसको दो सेकंड में आप मतलब धुआं धुआं कर सकते हैं इसको। पहला ऑप्शन है 608, दूसरा ऑप्शन है 716, तीसरा ऑप्शन है 646 और लास्ट ऑप्शन है 650। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं।
अब ये बना लेना। अगला जो क्वेश्चन है बेहतरीन क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ये देखने में भारी लग रहा है, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बड़े ट्रेंडिंग में है ये क्वेश्चन, अक्सर पूछे जाते हैं, दिक्कत कुछ नहीं होगी। ए बी को 30% के लाभ पर एक साइकिल बेचता है, बी इसे 10% के लाभ पर सी को बेचता है। यदि सी साइकिल के लिए बारह सौ सतासी रुपये का भुगतान करता है, यानी कि सी जो है बारह सौ सतासी रुपये में इसको खरीद लेता है, तो क्या कर रहा है, ए के लिए साइकिल का क्रय मूल्य कितना होगा। याद करो परसेंटेज प्रतिशत में क्या बोला था, यहाँ क्या पूछ रहा है आपको, ए बेसिक, ए बी सी के बीच में कौन है, ए, ए बीस में है। तो मैं क्या बताया था, जब भी कभी बेसिक डाटा पूछेगा आपको निकालने के लिए, यही चीज बताया था परसेंटेज में, जब भी कभी बेसिक डाटा कहेगा निकालने के लिए तो आप क्या करोगे, परसेंटेज को पलट दोगे, बीच का डाटा रखोगे, बीच का डाटा कितना है बारह सौ सतासी, बीच का डाटा रखे, अब परसेंटेज को क्या करेंगे, पलटते जाएंगे। पहले कंडीशन में कितने परसेंट का लाभ, तीस परसेंट का लाभ, तो होना चाहिए एक सौ तीस बट्टा सौ, नहीं होगा, क्या हो जाएगा सौ बट्टा एक सौ तीस। जब भी बेसिक डाटा कभी निकालोगे माथा में ये फिट कर लेना, मैं शुरू से बोल रहा हूं परसेंटेज से ही, ठीक है। आपको याद होगा दो साल पहले की जनसंख्या निकाले थे, बीच का डाटा रखे परसेंटेज को पलट दिए, तीन साल पहले कीमत बताओ पलट दिए। कभी भी इसी इसी चैप्टर में पिछला प्रॉफिट एंड लॉस का ही पहला क्लास में जब भी आपको क्या बताया था क्रय मूल्य निकालने के लिए कहे तो क्रय मूल्य निकालोगे क्या करोगे, परसेंटेज को पलट देंगे। तभी बोल रहे हैं कि मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊँ, खाली आप सिस्टम से देख लीजिए, एक एक चीज़ क्लियरिटी आ जाएगी। फिर ये कितना पे बी दस परसेंट के लाभ पर बेचता है तो होना चाहिए एक सौ दस बट्टा सौ, नहीं होगा सौ बट्टा एक सौ दस। अब आप इसको काट दो। जब भी बेस निकालना बीच वाला डाटा रखना, आप परसेंटेज को पलट देना, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो। अब देखो समझ गए ना, अब इसको आप काट दो, तो काट देते हैं इसको तो कटेगा, कटेगा कैसे नहीं, क्योंकि होल नंबर में डाटा है तो हंड्रेड परसेंट कटेगा। तो इसको ग्यारह से पहले काटते हैं, नहीं ग्यारह से ग्यारह कान ग्यारह, एक चला गया इस पे, ग्यारह कान ग्यारह, ग्यारह सते सतहत्तर, तेरह नमा एक सौ सत्रह, कितना आएगा आंसर नौ सौ, नौ गुने दस गुने दस, कितना आएगा आंसर नौ सौ आएगा। It's a very very important question, खाली डाटा पलटना भर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अगला, मुझे लग रहा है ये पीक्यू वाला है, हाँ बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, खाली ध्यान से देखना, बनेगा दो चार पांच सेकंड, उसकी सॉल्यूशन के लिए आप टेंशन ही मत लीजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन की लंबाई चौड़ाई कितनी भी क्यों नहीं हो, क्वेश्चन कितना भी खतरनाक क्यों नहीं हो, सॉल्यूशन में दो चार पांच सेकंड के भीतर एक एक क्वेश्चन का दे दूंगा, उसका आपको टेंशन नहीं लेना। खाली ये होता है कि आप छात्र हैं तो आपको पता होना चाहिए, और ये चीज़ तभी समझ में आपको आ रहा होगा जब बेसिक कॉन्सेप्ट आपका अच्छा होगा, क्योंकि मैं आपको पूरा मैथ नहीं करवा रहा हूँ, ये आप जानते हैं। मैं आपको प्रीवियस, हाँ ये मेरी एक सिस्टम है कि मैं क्वेश्चन पे ही बहुत सारी चीज़ें समझा देता हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाए, क्योंकि मैथ को रट नहीं सकते हैं, जितना समझे रहेंगे उतना आपको बढ़िया रहेगा। अगर आपको पूरा मैथ कंप्लीट मैथ पढ़ना है तो शाम में साढ़े पाँच बजे मैं लाइव आता हूँ, हाई लेवल बैच है आर रेलवे का मैंने बताया था, जिसमें एनटीपीसी बहुत अच्छा मैथ आता है एनटीपीसी का, ग्रुप डी अभी इस समय वैकेंसी आने वाली है, दो लाख के आसपास ग्रुप डी में वैकेंसी, बहुत अच्छा मैथ होता है ग्रुप डी का। आरपीएफ एसआई का फॉर्म भरे होंगे, बहुत अच्छा मैथ होता है। एएलपी का, टेक्नीशियन का फॉर्म भरे होंगे। इस सब का एक मैं हाई लेवल बैच स्टार्ट किया हूँ। शाम में साढ़े पाँच बजे हफ्ते में तीन दिन मैं लाइव आता हूँ, अपने यूट्यूब चैनल Me Star पे ही लाइव आता हूँ। आप लोगों को पता है, मैंने बताया है कि मैं अलग मकसद से एक ऑनलाइन आया हूँ, मेरा एक अलग उद्देश्य है, मैंने कोई ऐप नहीं बनाया है, अपने ही यूट्यूब चैनल पर लाइव आता हूँ मैं, ठीक है। वो पूरा सात महीने का कोर्स है, एकदम जीरो से उठाया हूँ उस बैच को और टॉप तक ले चलेंगे उसको, पूरा मैथ, संपूर्ण मैथ है उसके अंदर, ठीक है। तो आप फॉर्म भर ही रहेंगे तो तैयारी कीजिए, मैथ बढ़िया से पढ़ना पड़ता है, ये तो कम समय में मैं आपको बहुत सारी चीज़ समझा दे रहा हूँ। पी बारह सौ रुपये में खरीदी एक वस्तु को क्यू को पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचता है, फिर क्यू इसे आर को चौदह सौ उनचास रुपये में बेच देता है, तो क्यू का लाभ प्रतिशत कितना है? It's a very very important question, ध्यान से देखिए, it's a very very important question. ये है पी, ये है क्यू और ये है आर, हमने माना। यहाँ ध्यान से देखिए, ऑप्शन है सात परसेंट, दस परसेंट, पाँच परसेंट और छः परसेंट। पी बारह सौ में खरीदता तो पहले बारह सौ ले लेते हैं, ठीक है जी। अब पी बारह सौ में खरीदी वस्तु को क्यू को पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेच देता है, तो बारह सौ का अगर हम पंद्रह परसेंट निकालें, बारह सौ का अगर हम पंद्रह परसेंट निकालें, अब देखो फिर वही बात, पंद्रह परसेंट को पहले तोड़ दो, एक सौ पंद्रह बट्टा भी सौ लिख सकते हो डायरेक्ट, यहाँ पर एक सौ पंद्रह बट्टा सौ लिखते हैं, लेकिन मैंने क्या बोला था, पहले पंद्रह परसेंट तोड़ो, तो पंद्रह परसेंट का मतलब क्या हो गया, पंद्रह बट्टा सौ, पाँच से पाँच तीन पंद्रह बीस, अब इसको एक में जोड़ेंगे तो बीस एक तीन तेईस, तेईस बट्टा बीस हो जाएगा। ये हमको फायदा करेगा, समझ गए। जीरो से जीरो, दो से साठ, यही चीज़ कह रहा हूँ। इसको गुना कर दीजिए, छः का अठारह, छः छः का अठारह, छः दूनी बारह, एक तेरह, तेरह सौ अस्सी। तो पंद्रह परसेंट के लाभ पर क्यू को दे दिया, तो क्यू कितने में ले लिया, तेरह सौ अस्सी में। अब क्या कर रहा है, फिर क्यू आर को चौदह सौ उनचास में, तो चौदह सौ उनचास में। अब क्वेश्चन देखिए, चौदह सौ उनचास है ये। तो अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो, को बेचता है, तो क्यू का लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है, क्यू का, यहां थोड़ा दिमाग लगाना है, क्यू को कितना लाभ मिला, तो क्यू जो है, क्यू को कितना लाभ मिला, यहां ध्यान देखिए, क्यू इसे आर को इतने बेचता है, क्यू को कितना फायदा, तो क्यू बेचता किसको है, यहां ध्यान से समझना है, किसको बेचता है क्यू, आर को, तो क्यू का लाभ परसेंट निकालना, तो आप आर पे निकालोगे ना कि पी पे, पी की तरफ ध्यान मत देना। तो क्यू खुद तो लेता है तेरह सौ अस्सी रुपया में, लेकिन आर को बेच देता है चौदह सौ उनचास रुपया में, तो क्यू को कितना फायदा होता है, तेरह सौ अस्सी में बीस जोड़ेंगे तो कितना हो गया, चार चौदह सौ उनचास, कितना हो गया, सिक्सटी नाइन रुपये का फायदा होता है, घटा दिया कितने पे, एक सौ अड़तीस जीरो, यानी कि तेरह सौ अस्सी पे इंटू हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो से कट जाएगा, दो से पाँच, पाँच परसेंट का प्रॉफिट होता है क्यू को। देखिए कितना आसानी से बना। डाटा आजकल कभी कभार हार्ड आ जाता है। ये मैं आपको पहले बोल रहा हूं कि देखो मजे के लिए तो नहीं वीडियो देख रहे हो, मजे के लिए क्लास तो नहीं ले रहे हैं, सिलेक्शन को उद्देश्य से पढ़ रहे हैं, तो जो आ रहा है मैं वही आपको दे रहा हूँ। थोड़ा दस परसेंट में ज़्यादा ही दे रहा हूँ मैं। इजी इस समय इजी इजी डाटा भी देता है, ये कीजिए ये दो सौ रुपया में खरीदा, इसको बीस परसेंट के, तो ईजी भी डाला, लेकिन हार्ड बना लेंगे तो ईजी अपने आप बन जाएगा। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, बहुत ही अच्छा। अब जो इसमें है एक रुक जाइए अभी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है इसमें और अभी रुक जाइएगा। ये देखिए <clears throat> जबरदस्त क्वेश्चन है ये, बेहतरीन। देखिए कैसे इसको बेहतरीन सॉल्यूशन देता हूं, जितना अच्छा क्वेश्चन उतना जबरदस्त सॉल्यूशन। क्वेश्चन है, विकास 504 रुपये प्रति मेज की दर से दो मेज बेचता है, वह पहली मेज पर 40% का लाभ अर्जित करता है और दूसरी मेज पर 40% की हानि उठाता है, तो दोनों मेजों का कुल क्रय मूल्य कितना है? It's a very very important question. कुल क्रय मूल्य कितना है? बेहतरीन क्वेश्चन है और बेहतरीन सॉल्यूशन मैं आपको देता हूं। देखिए क्या करना है आपको। विकास 504 रुपये प्रति मेज की दर से दो मेज बेचता है, यानी कि एक मेज बेचता है विकास 504 रुपये में, तो दो मेज कितने में बेचा होगा? तो 504 को पहले दो से गुना कर देते हैं, तो 504 को दो से गुना करेंगे तो 1008 रुपया, यानी कि विकास जो है वो दोनों मेज 1008 रुपया में बेच दिया। अब पहली मेज पर 40% का लाभ, दूसरी मेज पर 40% का प्रॉफिट। तो पहले ये निकालो कि पहली पर 40% का प्रॉफिट और दूसरी पर 40% का लॉस। तो अब ये निकालो कि टोटल प्रॉफिट और लॉस कितना हुआ। टोटल प्रॉफिट और लॉस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बाबू ये। टोटल प्रॉफिट और लॉस कैसे निकालो, याद करो परसेंटेज। तभी बोलता हूं मेरा मैथ कनेक्टेड है, मैंने आपको कहीं कहीं से नहीं पढ़ाया है। मैं ये नहीं चाहता हूं कि आपका टाइम खराब हो। आप याद करो जब दो परसेंटेज दिया हुआ हो, याद है, याद कीजिए वो दिन जिस दिन मैं परसेंटेज पढ़ाया था, बताया था। जब दो परसेंटेज दिया हुआ हो और टोटल परसेंटेज निकालना हो कि कितने का प्रॉफिट और कितने का लॉस है, तो आपको याद होगा मैं क्या बताया था यहाँ पे, याद है आपको मैं क्या बताया था? First percent plus second percent, जब भी दो परसेंट दिया हो इन्हीं दोनों को यहाँ गुना करेंगे, first percent multiply second percent upon में हंड्रेड। ये याद आया आपको? जबरदस्त चीज मैं आपको बताया था। तो पहले परसेंट चालीस परसेंट का प्रॉफिट तो प्लस चालीस, फिर माइनस चालीस साइन के साथ प्लस चालीस गुने माइनस चालीस अपॉन में सौ। अब इसको काट देंगे, प्लस चालीस माइनस चालीस कट गया, माइनस देखिए यहाँ पे क्या कहते हैं कि जीरो जीरो, ये जीरो से जीरो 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 माइनस सोलह। इसका मतलब क्या हुआ कि कुल पे उसको सोलह परसेंट की हानि हो गई। टोटल पर कितने परसेंट की हानि होगी? अब देखो क्या कर रहा है, दोनों मेजों का कुल क्रय मूल्य ज्ञात करना है, तो टोटल पर कितने परसेंट की प्रॉफिट और लॉस है, सोलह परसेंट की हानि हुई है कुल पे।
और टोटल को आपने बेचा कितने में है, एक हजार आठ रुपये में बेचा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये बाबू, एक हजार आठ रुपये में आपने दोनों को बेचा है और दोनों पर प्रॉफिट और लॉस कितना हुआ है, तो लॉस हुआ है सोलह परसेंट का। क्या निकालना है, सीपी। अब ये बताया था पिछले पिछले क्वेश्चन में कि अगर जब भी आप क्रय मूल्य निकालोगे, सीपी निकालोगे, तो क्या करना पड़ेगा, ये लेना पड़ेगा एक हजार आठ और परसेंटेज को पलटना पड़ेगा बाबू। जब भी सीपी निकालोगे तो ये बोलता है स्टार्टिंग से देखिए, तो सोलह परसेंट हानि का मतलब क्या हो गया, सोलह परसेंट लॉस हुआ ना। तो अब इसको काट दूं मैं यहाँ पे, देखो फिर वही वाली बात, सोलह परसेंट पहले निकालो, तो सोलह परसेंट का मतलब क्या हुआ, हम सोलह ऐसे भी लिख सकते हैं, घटा देंगे चौरासी बट्टा सौ, लेकिन उससे बढ़िया क्या होगा, डाटा काट के रखते हैं यहाँ पे, चौरासी बट्टा सौ आपको रखना है तो यही, लेकिन पलटना पड़ेगा ना। तो यहाँ देखिए चार से काट देते हैं, चार से चार चौका सोलह, चार से पच्चीस, तो कितना होगा ये, ये होगा चार बट्टा पच्चीस। लेकिन ये चार बट्टा पच्चीस परसेंटेज तो लॉस है, इसको एक में से घटा देंगे, तो एक में से चार बट्टा पच्चीस घटाएंगे तो कितना आएगा, इक्कीस बट्टा पच्चीस। तो यहाँ होना चाहिए इक्कीस बट्टा पच्चीस, नहीं होगा, क्या होगा, पच्चीस बट्टा इक्कीस। समझ में आया, मैं काट करके यहाँ रखा हूं। सोलह परसेंट लॉस का मतलब हुआ, सोलह परसेंट लॉस का मतलब क्या हुआ, चौरासी परसेंट। तो होना चाहिए यहाँ पे चौरासी बट्टा सौ, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, सौ बट्टा चौरासी। आप सौ बट्टा चौरासी भी लिख सकते तो यहां काटोगे, उससे बढ़िया वहां काट दो, जैसा आपको ठीक लगे, ठीक है, जैसा मैं दोनों चीज बताया हूं। तो यहाँ चलो आपको सौ बट्टा यही लिखना था, लिख लो सौ बट्टा चौरासी, परसेंटेज को पलट देना, वो मत लिखो, काटोगे फिर यही आएगा। देखो काट के इसको चार से काटो, चार से पच्चीस, चार से काटो कितना हो गया इक्कीस, देखो वही आया इक्कीस बट्टा पच्चीस, तो पलटना पड़ता है पच्चीस बट्टा इक्कीस। अब इसको आप काट दो, अब ये कटेगा, ये इक्कीस से क्यों नहीं कटेगा, डायरेक्टो काट सकते हैं, इक्कीस तीन से काटें, तीन से तीन सत्ते इक्कीस, देखते हैं तीन से तीन तिया नौ, एक चला गया, तीन तिया नौ, तीन छक अठारह, सात से ये कट जाएगा, सात से भी काट देते हैं, सात चौक अट्ठाईस, सात पंचे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस का आठ, आ कितना बताइए अट्ठाईस, आ पाँच चला गया, आठ सत्ते सात अट्ठे छप्पन, अड़तालीस, सात अट्ठे छप्पन अड़तालीस। अब अड़तालीस को पच्चीस से गुना कर देते हैं, अड़तालीस को पच्चीस से गुना करेंगे, पच्चीस अट्ठे दो सौ, कैलकुलेशन बहुत अच्छा रखना है, पच्चीस अट्ठे दो सौ हासिल दस, पच्चीस चौका सौ, आ सौ में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, इसको क्या कर दिया मैंने, पच्चीस अट्ठे दो सौ, तो बीस हो गया ना हासिल। अब पच्चीस चौका सौ, सौ में जोड़ेंगे तो एक सौ बीस, यानी कि बारह सौ रुपया इसका आंसर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, जबरदस्त क्वेश्चन था, ठीक है, देख लीजिए बढ़िया से देख लेना, कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं, जहां दिक्कत हो मुझे पूछ लीजिएगा। और ये जो देखो ये बार बार जो मैं बता रहा हूं ना, ये सुविधा के लिए बता रहा हूं, अगर आपको ऐसा दिक्कत हो तो डायरेक्ट यहां पलट देना, यहीं काट लेना, अलग से करोगे उससे बढ़िया यहीं काट लो। सोलह परसेंट हानि का मतलब क्या हुआ, चौरासी परसेंट ना, तो होना चाहिए चौरासी बट्टा सौ, नहीं होगा सौ बट्टा चौरासी। क्यों, यहां डाटा पलटोगे, ये परसेंटेज पलटो, क्यों, क्योंकि आपको क्या करा है, क्रय मूल्य निकालने के लिए। क्रय मूल्य जब भी निकालोगे तो विक्रय मूल्य रख लोगे, यानी कि बीच का डाटा रखोगे और परसेंटेज को क्या करोगे, पलट दोगे, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला बेहतरीन क्वेश्चन है, रुक जाइए अभी, ये भी बेहतरीन क्वेश्चन है, ये तो अब बन जाएगा। ऐसे देखिए, पंकज ने दो बाइक खरीदी, पहली बाइक चौबीस हजार में तथा दूसरी बाइक बीस हजार में। उसने पहली बाइक बीस प्रतिशत के लाभ पर तथा दूसरी बाइक तीस प्रतिशत के हानि पर बेची, तो कुल लाभ या हानि निकालना है। ठीक है, ऑप्शन है चौदह सौ का प्रॉफिट, फिर बारह सौ का लॉस, फिर चौदह सौ का लॉस और चौथा क्या है, बारह सौ का प्रॉफिट। देखिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो बार बार मैं कह रहा हूँ डाटा मैं इजी वाला भी ला सकता हूँ, डाटा जानबूझ के हार्ड वाला दे रहा हूँ ताकि इजी अपने आप बन जाए। तो पंकज ने दो बाइक खरीदी, पहली बाइक चौबीस हजार में और दूसरी बाइक बीस हजार में। उसने पहली बाइक को बीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया, तो मैं बेच दूं यहीं पर बीस परसेंट के लाभ पर, तो चौबीस हजार का पहला बाइक बेच रहा हूं मैं। <clears throat> एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन आगे वाला आ गया, ये ये था ना, हाँ, तो चौबीस हजार का मैं बना रहा हूं यहाँ पे। देखिए तो चौबीस हजार का पहली बाइक को बेच रहा हूं, चौबीस हजार का पहली बाइक को कितने में बेच रहा है, बीस परसेंट के लाभ पे बेचता है। तो देखो वही चीज फिर एक सौ बीस बट्टा सौ भी लिख सकते हो, लेकिन बीस परसेंट का मतलब क्या होता है बताया था, एक बट्टा पांच, एक में जोड़ेंगे छह बट्टा पांच, ये अच्छा होगा आपके लिए। ठीक है, इसको काट देते हैं, पांच से पांचों का बीस, पांच अट्ठे चालीस, नहीं पांच से पांचों का बीस और पांच अट्ठे चालीस, गलती तो नहीं किया हो ना। बीस परसेंट लाभ का मतलब हो गया छः बट्टा पाँच, पाँचों का बीस, चार चला गया इस पर पाँच, अड़तालीस सौ को इसको छः से गुना कर देते हैं तो कितना हो गया, छः अट्ठे अड़तालीस का आठ हाथ में, छः अट्ठे अड़तालीस का आठ हाथ में चार, छः चौक चौबीस चार। पंकज ने चौबीस हजार रुपये में पहली बाइक खरीदी, पहली बाइक बीस परसेंट के लाभ पर बेची, तो बीस परसेंट लाभ पर बेचेगा पहली बाइक, तो बीस परसेंट लाभ पर बेचने का मतलब क्या हुआ। अच्छा एक काम करें, इसमें थोड़ा सा और बुद्धि लगा देते हैं। देखिए इसमें थोड़ा डाटा बड़ा आ रहा है क्योंकि बड़ा डाटा है। देखिए मैं कैसे बनाता हूँ इसको, आप यहाँ ध्यान से देखना, फट से निकलवा देता हूँ आंसर। चौबीस हजार का ध्यान से देखो, जबरदस्त सॉल्यूशन देता हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा लंबा हो जाएगा। <clears throat> चौबीस हजार को बीस परसेंट के लाभ पर बेचा, तो बीस परसेंट लाभ नहीं निकालते हैं हम, चौबीस हजार का सिर्फ हम बीस परसेंट निकालते हैं लाभ, सिर्फ लाभ निकालते हैं। तो बीस परसेंट का मतलब क्या हो गया, एक बट्टा पाँच। तो चौबीस हजार पर बीस परसेंट लाभ का सिर्फ लाभ निकालते हैं, तो चौबीस हजार पर बीस परसेंट का लाभ निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, अड़तालीस सौ। कितना आ जाएगा, अड़तालीस सौ। सिर्फ लाभ निकाला हमने, बीस परसेंट लाभ यानी कि बीस बट्टा सौ यानी कि एक बट्टा पाँच। अब दूसरे पर बीस हजार पर, यहां रुक जाइए कलर चेंज करता हूं, बीस हजार पर कितने को हानि बेचता है, हानि निकालते हैं, तीस परसेंट के हानि पर बेची तो बीस तीस परसेंट की हानि यानी कि तीस परसेंट का हानि, तो कितना हो गया, जीरो से जीरो कितना हो गया, छः हजार। अब ध्यान से देखते जाइए, तो पहले बाइक पर उसे अड़तालीस सौ का लाभ हुआ और दूसरे बाइक पर उसे छह हजार का घाटा हो गया। ध्यान सुनिए, तो कुल कितने लाभ है, देखो क्या कर रहा है, निकल गया आंसर, देख लो यहां पे कुल लाभ या हानि क्या है उसका, एक सेकंड में आंसर निकल गया है। तो पहले बाइक को अड़तालीस सौ के प्रॉफिट पर, दूसरे को छह सौ के, छह हजार के घाटा पर, तो उसको घाटा हो गया ना, पहले पर तो अड़तालीस सौ रुपया और दूसरे पर छह हजार का घाटा हो गया, तो कितने का घाटा हो गया, तो अड़तालीस सौ में से छह हजार घटा देते हैं, तो अड़तालीस सौ में से छह हजार घटाएंगे तो कितना आएगा, बारह सौ। तो बारह सौ का उसको क्या हो गया, लॉस हो गया। आई बात समझ में, थोड़ा <clears throat> एक पर पूरा निकालते छह बट्टा पांच पे डाटा कॉम्प्लिकेटेड आता, देखो दिमाग लगा लिए फट से आंसर निकल गया। चलिए एक क्वेश्चन और आज की क्लास का, लेकिन लास्ट क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान से देखना बाबू, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, it's a very very important question. आज की क्लास का मतलब सबसे टफ क्वेश्चन है ये, बेहतरीन क्वेश्चन है, थोड़ा पेशेंस रखना। और डाटा, बाप रे बाप, देखो क्वेश्चन है, पिछले साल नील ने दो घड़ियां खरीदी, इस साल उसने पंद्रह हजार प्रति घड़ी की दर से दोनों घड़ियां बेच दी। एक घड़ी पर उसे 25% का लाभ हुआ और दूसरी घड़ी पर उसे एक्स परसेंट की हानि हुई। यदि उसकी निवल हानि दो हजार रुपये है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अस्सी परसेंट, पच्चीस परसेंट, चालीस परसेंट और पचास percent. It's a very very important question है। देखो धड़ाक से आंसर बनाते हैं दस से बारह सेकंड के भीतर, खाली आप समझते जाना। पिछले साल नील ने दो घड़ियां खरीदी, दोनों में से पंद्रह हजार रुपये प्रति घड़ी की दर से बेच दिया, तो यानी कि दोनों घड़ी को उसने कितने बेचा, टोटल विक्रय मूल्य, टोटल एसपी कितने में बेचा उसने दोनों घड़ी को, तीस हजार में। के लिख दिया हूं मैं शॉर्ट में, तीस हजार। एक घड़ी पंद्रह हजार में तो दूसरी घड़ी कितने में भी पंद्रह हजार में, तो कितना हो गया टोटल दोनों घड़ी कितने में बेच दिया, तीस हजार में। अब देखिए एक घड़ी पर उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ, तो एक घड़ी बेचा कितने में, ध्यान देखना पंद्रह हजार में। तो पहली घड़ी का सीपी निकालते हैं, फर्स्ट घड़ी का, फर्स्ट घड़ी का सीपी निकालते हैं, तो पंद्रह हजार में बेचा है उसने और सीपी निकालना है, तो अब ये बताया था सीपी निकालोगे, क्रय मूल्य निकालोगे तो परसेंटेज को क्या करोगे, पलटोगे। तो पहले पर उसे 25% का प्रॉफिट हुआ है, तो होना 25%, तो 25% का मतलब एक बट्टा चार, फिर वही बात 25% प्रॉफिट का मतलब क्या हो गया, 25% का मतलब एक बट्टा चार, आ, फिर इसमें एक जोड़ोगे तो कितना हो गया पांच बट्टा चार, यानी कि ऐसे समझ लो पच्चीस परसेंट का मतलब एक सौ पच्चीस बट्टा सौ। आप यहाँ जैसे लिखो भाई, ये आप जैसे भी लिख सकते हो, ये पांच बट्टा चार, यहाँ चार बट्टा पांच लिखो या सौ बट्टा एक सौ पच्चीस लिख लो, आपकी मर्जी है। पच्चीस परसेंट लाभ का मतलब क्या हुआ, एक सौ पच्चीस बट्टा सौ, तो होना चाहिए यहाँ पर एक सौ पच्चीस बट्टा सौ, लेकिन नहीं होगा, क्या हो जाएगा सौ बट्टा एक सौ पच्चीस, काटोगे यही आ जाएगा। मैं बार बार ये कर रहा हूँ कि ये लिखोगे तो फायदा होगा। पच्चीस से पच्चीस, पच्चीस सौ का सौ, पच्चीस पंचे सौ, पाँच से पाँच तिया पंद्रह, तो पहली घड़ी को उसने कितने में खरीदा था, बारह हजार में, पहली घड़ी कितने में उसने खरीदा था? बारह हजार में। अब ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। दोनों घड़ी को उसने पंद्रह हजार की दर से बेच दिया, तो दो तो दोनों घड़ी तो तीस हजार में बेचा, उसको टोटल जो हानि हुई वो दो हजार रुपये की हानि हुई दोनों घड़ी पर। ध्यान सुनिए, आपने दो घड़ी को तीस हजार में बेच दिया और दोनों घड़ी पर दो हजार की हानि हो गई, इसका मतलब दोनों घड़ी खरीदे में कितने कितने में थे दोनों घड़ी? बत्तीस हजार में। टोटल सीपी क्या हो जाएगा? बत्तीस हजार हो जाएगा। दोनों घड़ी आपने तीस हजार में बेचा और दोनों घड़ी पर दो हजार का घाटा हो गया, इसका मतलब दोनों घड़ी खरीदे कितने में? बत्तीस हजार में। तीस हजार में खरीदे, बत्तीस हजार में खरीदे हैं और तीस हजार में आपने बेचा है, तो घाटा ही हुआ है, तभी तो कह रहा है दो हजार घाटा हुआ, सवाल ही कह रहा है। देखो नहीं, निबल हानि, निबल हानि मतलब कुल घाटा दोनों पर दो हजार का। अब देखो ध्यान से देखना, पहली घड़ी आपने कितने में बेची? बारह हजार में। पहली घड़ी कितने में खरीदी थी? बारह हजार में। तो पहली घड़ी आपने खरीदी थी बारह हजार में और दोनों घड़ी आपने खरीदी कितने में है? बत्तीस हजार में। तो दूसरी घड़ी आपने कितने में खरीदी होगी? तो सेकेंड घड़ी कितने में खरीदी होगी? दूसरी का सीपी क्या हो जाएगा? दूसरी घड़ी कितने में खरीदी होगी आप? तो बत्तीस हजार में से बारह हजार घटा आते थे तो बीस हजार में खरीदी होगी आपने। आज दोनों में से हर घड़ी कितने में बेचे हैं? पंद्रह हजार में। तो इसका मतलब दूसरी घड़ी भी कितने में बेचे होंगे? पंद्रह हजार में। तो दूसरी घड़ी यानी कि एक्स का वैल्यू निकालना है, दूसरी घड़ी पर एक्स परसेंट का हानि हुआ। देखो दूसरी घड़ी आपने बीस हजार में खरीदी, पंद्रह हजार में बेची, तो पांच हजार का, मैं के ही लिख रहा हूं, पांच हजार का घाटा हो गया। कितने पे? बीस हजार पे, इंटू हंड्रेड। के से के कट गया, हजार से तीन जीरो तीन जीरो उड़ा दिए, पाँच से पाँच चौका बीस, ये सब टाइम बचाने के लिए लिख रहा हूँ, चार से पच्चीस परसेंट, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया? पच्चीस परसेंट। ये था आपका आंसर। आई बात समझ में? प्रॉफिट एंड लॉस मैं डीप ही लेके गया हूं, जितना आता है उतना। ये पूरा चैप्टर आपका कंप्लीट है। अब अगला जो आपका चैप्टर होगा वो मेरे ख्याल से होगा बट्टा, डिस्काउंट, एक छोटा सा पार्ट है, एक ही क्लास में उसको रगड़ देंगे। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस और परसेंटेज दोनों समझ के आना। जिनका लेवल लो होगा, ये दो चार क्वेश्चन में आज दिक्कत होगी, मैं जानता हूं, आप बार बार वीडियो को देखो, समझो, क्वेश्चन पढ़ो, मैं क्या सोल्यूशन दिया हूं उस हिसाब से देखो, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। अपने और अपनों का ख्याल जरूर रखें। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।